नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technology with Vivek. आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और whatsapp के एक न्यू फीचर के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों बहुत ही अच्छा आ, ये फीचर है क्योंकि इसकी मदद से जो है आपको आ, एक अलग ही लेवल की, नेक्स्ट लेवल की सिक्योरिटी मिलेगी। दोस्तों आप यहाँ पर आइए और सेटिंग पर चलिए। चलने के बाद आपको अकाउंट पर जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन देख पा रहे हैं आप पास की का। ये दोस्तों क्या है ये मैं आपको पहले समझा देता हूँ। ये एक तरीका है साइन इन करने का सेफली। अभी तक आपने देखा होगा जब आप whatsapp को इंस्टॉल कर देते हैं या किसी दूसरे डिवाइस में इसको लॉगिन करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, तो ये पहले ओटीपी लेता था, फिर कुछ दिनों बाद जो है इसमें कॉल आने लगा था दोस्तों, और कॉल के मदद से जो है आप एक मिस कॉल आता था और इससे इसका वेरिफिकेशन हो जाता था। ऐसा अभी तक आपने किया होगा। लेकिन दोस्तों उसमें सिक्योरिटी के कुछ इश्यूज़ थे, क्योंकि अगर फॉरवर्ड कर दिया जाता है कॉल को या ओटीपी को तो वो कोई किसी और के पास जाकर भी उसका लॉगिन वो आसानी से कर सकता था। इसीलिए अब ये पास की का एक ऑप्शन आया है। इसमें सबसे अच्छा फ़ायदा ये होगा कि जो पास की है ये आसानी से स्टोर हो जाएगी आपके पासवर्ड मैनेजर पर। मतलब कि जो जीमेल आईडी आपने दी है उस जीमेल आईडी पर इस पास की को आप फिंगरप्रिंट या फेस या स्क्रीन लॉक के माध्यम से स्टोर कर सकते हैं। अब आप अगली बार जब भी आ, कह सकते हैं कि अपने whatsapp को इंस्टॉल करेंगे नए तरीके से, तो आप उस ईमेल आईडी को दीजिए। जैसे ही आप उस ईमेल आईडी को देंगे ये पास की वहीं पर स्टोर होगी और स्टोर होने के बाद आप जैसे ही इसको फिंगरप्रिंट या फेस के साथ ओपन करना चाहेंगे तो ये ओपन हो जाएगी और वहाँ से लॉगिन हो जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा तरीका है सिक्योरिटी को whatsapp पर लाने का और सिक्योरिटी को बढ़ाने का। तो देखिए मैं यहाँ क्रिएट ए पास की पर क्लिक करता हूँ। आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये एक पास की जो नंबर है यहाँ पर आ गया है, this passkey will be used for whatsapp, और नीचे आप ईमेल आईडी देख पा रहे हैं। अब ये ईमेल आईडी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, मल्टीपल अगर आपके पास हैं। ये देखिए हमारे पास ये इस प्रकार से हैं, तो हम इसमें से एक ईमेल आईडी को हमने सेलेक्ट कर लिया है और आपको करना क्या है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे ये देखिए आपको आपके स्क्रीन लॉक मांग रहा है। ये स्क्रीन लॉक आप जैसे ही यहाँ पर देंगे, use screen lock, you can use your screen lock to access encrypted data like your passkey across your devices. तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है यूज़ कर लेना है स्क्रीन लॉक। और ये जैसे ही लिखा आ रहा है यहाँ पर क्रिएट पासवर्ड, तो मुझे यहाँ पर जो है ये अपना फिंगरप्रिंट देना है और ये देखिए मैंने फिंगरप्रिंट दे दिया है, पास की क्रिएटेड हो गई है। This will be used to verify your account. ये सिर्फ जब अकाउंट को वेरिफिकेशन किया जाता है एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पर लॉगिन करने पर, नए तरीके से लॉगिन करने पर या अनइंस्टॉल हो जाने के बाद इंस्टॉल करने पर, वहाँ पर इस पास की की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों नीचे रिवोक का ऑप्शन भी आ रहा है, रिवोक के माध्यम से आप जो है वापस आ सकते हैं और इस पास की को जो है दोस्तों यहाँ से हटा भी सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये पास की का ऑप्शन समझ आया होगा। बहुत ही अच्छा एडवांस नेक्स्ट लेवल का फीचर WhatsApp ने जो है यहाँ पर लेकर आया है। आप सभी को भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तों, ऐसी मैं आशा करता हूँ। इस वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं आपको ये ऑप्शन कैसा लगा। वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.